Hello everyone, welcome once again on my YouTube channel. तो आई होप आप अपनी पढ़ाई तैयारी सब अच्छे से कर रहे होंगे और क्विज भी हमारे ग्रुप में डेली आके लाइव कर रहे होंगे। सात बजे से क्विज होता है, आपको बता दूं, आपको पता नहीं है तो सात बजे से हम करते हैं जनरल एप्टीट्यूड की क्विज, जहाँ पे दस क्वेश्चन होते हैं, आप करते हैं। उसके बाद सात पंद्रह से हम Botany क्विज करते हैं टॉपिक वाइज। एक टॉपिक से आपको तीन क्विज मिलते हैं, हर एक क्विज में आपको थर्टी क्वेश्चन होते हैं, वो करते हैं। फिर हम रिजल्ट देते हैं, यहाँ पे डिस्कशन करते हैं, उसके बाद आप लोग जो गलतियाँ होता है वो, वो नोट्स करते हैं और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, पढ़ाई करते हैं। और हमारा मॉक टेस्ट भी चल रहा है पेड वाला, ज्वाइन करना हो तो आप हमें पूछ सकते हैं, नंबर तो आपको पता ही है, नंबर टेलीग्राम पे जुड़ेगा वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। अ, तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं आज अपना क्विज डे टू का, अ, क्वेश्चन, जो कि काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे, आपने किया भी बढ़िया से। हम्म, तो हमारा पहला क्वेश्चन है फ्लोएम इन जिम्नोस्पर्म लैक। तो जिम्नोस्पर्म में जो फ्लोएम होता है, देखिए वहाँ पे सीव ट्यूब और कैम्पेनियन सेल नहीं होता है जिम्नोस्पर्म के वुड में, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म वुड या फ्लोएम में, फ्लोएम कहोगे ना, वुड कैसे कहोगे आप, तो जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में सिव ट्यूब और कैम्पेनियन सेल नहीं होता है, तो यही करेक्ट होगा। होता क्या है, एल्बुमिनस सेल और सीव सेल होता है वहाँ पे। अगला क्वेश्चन है regeneration of damage growing grass following grazing is largely due to. देखो घास के मैदान में बहुत सारे घास थे, वहाँ पे गाय भैंस गई, घास को चर जाते हैं, खा जाते हैं ना, ग्रेज कर जाते हैं, उसके बाद वो फिर से उग जाता है। तो आपने कभी सोचा, आपको लगता होगा एपिकल मेरिस्टेम ऐसे, लेकिन एपिकल नहीं, वहाँ पे इंटर कैलरी काम करते हैं ना, तो आप कहोगे intercalary meristem help in grazing वाले में। चलो अगला क्वेश्चन है tracheid differ from other tertiary element in. तो देखो ट्रेकाइड डिफर कैसे है अदर ट्रेकरी एलिमेंट, तो जैसे जाइलम में क्या क्या होता है, xylem vessel, xylem tracheid, xylem, अ, फाइबर और जाइलम पेरेनकाइमा। तो फाइबर और पेरेनकाइमा ये सब क्या होते हैं, वहाँ पे परफोरेशन नहीं दिखा, चालनी कोशिकाएं नहीं मिलती, लेकिन ट्रेकाइड में वो इम्परफ-, इम्परफोरेट होता है, उसमें चालनी कोशिकाएं मिलती हैं। Meristematic tissue responsible for increase in girth of tree trunk. तो भैया देखो ट्री ट्रंक गर्थ में इंक्रीज हो रहा है, मतलब सेकेंडरी ग्रोथ। सेकेंडरी ग्रोथ के लिए लेटरल मरिस्टेम, लेटरल मरिस्टेम होते कौन से, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। भी जान। अगला क्वेश्चन है gymnosperm are also called soft wood spermophyte because they lack. तो सॉफ्ट वुड क्यों बोलते हैं जिम्नोस्पर्म के वुड को, क्योंकि वहाँ पे जाइलम फाइबर क्या होता है, एब्सेंट होता है और पेरेनकाइमा का मात्रा बहुत ही ज़्यादा होता है ना, तो ये बात आप जानते रहेंगे। फंक्शन ऑफ कैम्पेनियन सेल, तो कैम्पेनियन सेल ऑलवेज एसोसिएटेड होता है सीव ट्यूब के पास, साथ सीव ट्यूब के पास न्यूक्लियस नहीं होता है, तो ये जो कैम्पेनियन सेल का मोस्टली काम होता है एनर्जी एनर्जी नहीं प्रोवाइड करेगा, ये, ये नहीं जाएंगे। आपका मोस्ट करेक्ट होगा लोडिंग कराता है सुक्रोज का इन सीव एलिमेंट। अब कैसे कराता है, आप लोडिंग अनलोडिंग पढ़ेंगे तो आप जानेंगे, ठीक है। प्लांट फिजियोलॉजी का जब होगा तो एक्सप्लेन करूंगा वहाँ पे चीज़ें। Which one of the following is not a lateral meristem, इसमें से लेटरल मरिस्टेम कौन नहीं, अभी मैंने बताया। लेटरल मरिस्टेम आपका इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम है, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम है, फेलोजेन भी है, कार कैम्बियम, इंटरकैलरी मरिस्टेम नहीं है, तो यही आपका राइट आंसर होगा। हम्म, वीडियो को लाइक कर दो भाई, ऐसे बस देख रहे हो, लाइक करो वीडियो को। हम्म, The length of different internode in a culm, culm क्या होता है भाई? वही होता है ना, कल्म, लॉन्ग इंटरनोड होता है वहाँ पे। Sugar cane is variable because of the, तो जो गन्ना का होता है, आप गन्ना, गन्ना जानते हो, तो उसका लेंथ बड़ा होता है, वो किसके वजह से होता है? तो वो होता है इंटर कैलरी मेरिस्टेम। तो बीच बीच में इंटर कैलरी मेरिस्टेम होते हैं, जितना ज़्यादा एक्टिव होगा उतना ही बड़ा बड़ा गन्ना होगा। अगला क्वेश्चन है, a common structure feature of vessel element and sieve tube element is. तो देखो वेसल एलिमेंट हो गए मोस्टली और सीव एलिमेंट हो गए, वो क्या होते हैं उसमें? उसमें ई न्यूक्लिएट कंडीशन होता है। वेसल में भी, ट्रेकाइड में भी इसमें न्यूक्ली न्यूक्लियस नहीं होता, और सीव ट्यूब में भी जो होता है वहाँ भी न्यूक्लियस नहीं होता है, तो ई न्यूक्लिएट कंडीशन होगा। अगला क्वेश्चन है, chlorenchyma is known to develop the, chlorenchyma कहाँ पे डेवलप होता है? क्लोरेनकाइमा होता है ऐसा पेरेनकाइमा जिसमें क्लोरोप्लास्ट बन जाए या क्लोरोफिल बन जाए, ऐसा समझ लो। तो साइट क्लोरेला में नहीं होगा, माइसिलियम ऑफ ग्रीन एल्गी क्या लिखा है, mycelium of green mould such as Aspergillus, Aspergillus में अगर क्लोरोफिल आ जाता है तो वो क्यों होता है फंजाई। तो पॉलन ट्यूब ऑफ पाइनस में नहीं रहेगा। स्पोर कैप्सूल ऑफ मॉस, तो मॉस के जो स्पोर कैप्सूल होते हैं वहाँ पे क्लोरेनकाइमा आपको देखने को मिलता है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। चलो अगला क्वेश्चन है, the cell of the quiescent centre are characterise by the, तो क्विसेंट सेंटर जो होता है, ठीक है, क्लाउज ने बताया था, ये क्या होते हैं, ये सुसुप्त अवस्था में शांत पड़े रहते हैं, जब ज़रूरत होती है तभी डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, ये लाइट साइटोप्लाज्म होता है यहाँ पे और स्मॉल न्यूक्लियाई होता है, ये जानो। और मेटाबॉलिक ये इनएक्टिव फॉर्म में रहते हैं, जब ज़रूरत पड़ता है तब एक्टिव होते हैं भैया। क्लाउज ने देखा था मेज में, इतना जानते रहो आप। Which of the following statement is true, statement कौन सा ट्रू है देखते हैं। वेसल आर मल्टी सेलुलर, बिल्कुल सही बात है, मल्टी सेलुलर होते हैं एंड विथ वाइड ल्यूमेन, यही सही है। और सब देख लेते हैं। Tracheid are multi cellular with narrow lumen, भाई यूनी होगा, यूनी। वेसल आर यूनी, ये मल्टी होगा। ट्रेकाइड आर यूनी, वाइड नहीं नैरो होगा यहाँ पे, तो ए वाला करेक्ट होगा। समझ पा रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ भैया? वेसल जो है वो मल्टी सेलुलर है और वाइड ल्यूमेन है। आपका ट्रेकाइड जो है यूनी सेलुलर है और उसका नैरो ल्यूमेन है, ठीक है। Which of the following is not true about sclereid, these are group of living cell. Sclereid कब से लिविंग होने लगा? जाइलम फाइबर का होता है टाइप स्क्लेराइड एक, ठीक है। तो ये डेड सेल होता है ना, डेड एलोंगेटेड सेल ऐसे कर सकते हो। These are found in a nut shell, guava pulp pear, ये सही है। These are also called stone cell, बिल्कुल सही बात है, ये ए वाला सही होगा यार, ज़्यादा नहीं सोचने का ना। Which of the following plant cell will show totipotency? Totipotency is ability of a cell to form complete plant body. क्या मैं बोला? टोटिपोटेंसी एक ऐसा फीचर होता है ना, एबिलिटी होता है कि एक सेल से उसका पूरा प्लांट बॉडी बना दो। हैबरलैंड ने डिस्कवरी किया था, ये सब पता होना चाहिए। तो मेरिस्टेम होता है, मेरिस्टेम पूरा टोटिपोटेंट इन नेचर का होता है, मेरिस्टेम, ठीक है। और ह्यूमन के केस में, ह्यूमन के केस में जाइगोट टोटिपोटेंस आप बोल सकते हो। हम्म, Death of protoplasm is prerequisite for the vital function like, तो प्रोटोप्लाज्म का डेथ होना नेसेसरी हो जाता है। अब देखो एक जिंदा सेल था, अब वो जिंदा था तो काम नहीं कर पा रहा था, वो जानबूझ के मर रहा है कि जी जब तक मैं मरूंगा नहीं ना तब तक काम हो, होगा नहीं। जाइलम बेसल कहता है कि मुझे मरना तो ज़रूरी है भाई, जब मरूंगा तभी तो काम कर पाऊंगा, ऐसे काम करूंगा ना मुझे बहुत ठंड लगेगा यार पानी पहुंचाने में, इसलिए मर जाता हूँ, ठंडी का पता ही नहीं चलेगा। जाइलम भी लाइक वहाँ पे क्या होता है, एपोप्टोसिस हो जाता है, तो यही है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। जाइलम जो वेसल होता है ना तो उसका मर जाता है बेचारा। पहले क्या होते हैं देखो कैसे बनता है जाइलम का वेसल, पहले एक एक सेल आते आते हैं, आके ऐसे ऐसे अरेंज होते हैं ना, फिर क्या होता है यहाँ पे माइक्रोफाइब्रिल रहते हैं सारे, तो ना यही डिसाइड करते हैं कि भैया इतना दूरी का जो सेलवा है ना इसको मारना है, ये मर जाते हैं, फिर ख़त्म, प्लेट भी ख़त्म, ऐसा पोर लाइक ऐसे पाइप लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है। अभी जाइलम मर गया तो काम करता है अच्छे से, मरने के बाद भी काम कर रहा है, कितना अच्छा है प्लांट ना, प्लांट के केस में। <laughs> Tunica corpus theory associated with concern with, तो ट्यूनिका कार्पस भैया क्या कहोगे आप, सूट एपेक्स के लिए बोलोगे ना। देखो ट्यूनिका होता है, ट्यूनिका वो क्या करता है, उसका एंटी क्लिनिकल डिवीजन होता है, ऐसे ऐसे डिवाइड करता है। वो क्या बनाता है, एपिडर्मिस बनाता है। कार्पस होता है वो क्या बनाता है, वो आपका ग्राउंड टिश्यू बनाता है, ऐसे पेरिक्लिनिकल डिवीजन चारों तरफ वॉल्यूम में करेगा डिवीजन। स्मिथ ने दिया था ट्यूनिका कार्पस थ्योरी, जान जाओ। अगला क्वेश्चन है specialise epidermal cells surrounding the guard cell are called. तो गार्ड सेल को सराउंड करके कौन रखती है भैया, सब्सिडरी सेल रखती हैं। देखो ये भी ऐसे होता है स्टोमेटा, ठीक है, मेरे को बनेगा नहीं यहाँ पे ऐसे ऐसे गार्ड सेल इसको सराउंड, ये बीच में जो पोर होता है ना इसे स्टोमा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टोमा। ये पूरे को मिला के स्टोमेटा बोलते हैं, जो गार्ड सेल और सब्सिडरी सेल से घिरी हुई स्ट्रक्चर होती है। आप बताओ जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो गार्ड सेल में मिलता है या सब्सिडरी सेल में बनता है, मिलता है मतलब। ओके, कंप्लीमेंट्री सेल और बल्ली फॉर्म सेल, ये सब आगे हम बात करते हैं। चलो आगे अगला क्वेश्चन है, organisation of stem apex into carpus and tunica is determined mainly by the. तो कार्पस देखो, कार्पस होता है, ट्यूनिका हमेशा एंटी क्लिनिकल डिवीजन करता है ऐसे, कार्पस जो होता है पेरी क्लिनिकल मतलब सारे डायरेक्शन में डिवीजन करता है। तो plane of the cell division के आधार पर ट्यूनिका और कार्पस का जो है डिटरमाइन करते हैं। Got it. Ground tissue include, तो ग्राउंड टिश्यू जो होता है एपिडर्मिस को छोड़ दिया जाए और वेस्कुलर सिस्टम को छोड़ दिया जाए, मतलब पेरीसाइकिल से छोड़ दिया जाए और ऊपर का तो सारा चीज़ वो ग्राउंड टिश्यू में आता है। All tissue except epidermis and vascular bundles, तो B is the correct. A bicollateral vascular bundle is characterise by the, तो इसमें बाइकोलेटरल में क्या होता है, जाइलम जो होता है वो सैंडविचेज जो हो जाता है बिटवीन फ्लोएम के बीच में। ओके, तो ये वाला कुकुरबिटेसी मिलता है।
The transverse section of plant showing following anatomical feature. Okay, large number of scattered vascular bundle, scattered vascular bundle है surround by bundle से, large conspicuous parenchyma ground tissue, vascular bundle conjoint and closed है। देखो क्लोज्ड है मतलब मोनोकाट है, अगर डाइकॉट होता तो ओपन होता। क्लोज्ड और ओपन का मतलब है क्लोज्ड है तो मतलब वहाँ पे कैम्बियम एब्सेंट है, क्लोज मतलब सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होगा, ओपन रहेगा तो सेकेंडरी ग्रोथ होगा। तो क्लोज, क्लोज्ड कहाँ मिलेगा, मोनोकाट में, ओपन रहेगा तो डाइकाट में। फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट या मोनोकाट है, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका, ये होगा आपका मोनोकाट स्टेम। तो मोनोकाट स्टेम इसका राइट आंसर होगा, याद कर लेंगे। अबे अरे भाई देखो, जो रूट होता है, रूट में हमेशा रेडियल होता है वैस्कुलर बंडल, स्कैटर्ड स्टेम में रहेगा। तो ऐसे कॉन्सेप्ट लगा के आप कर सकते हो। Select the most appropriate reason for the following. तो रीजन फॉर द फॉलोइंग ये क्वेश्चन थोड़ा सा है, यहाँ पे क्वेश्चन पूरा होना चाहिए था कि inward folding of leaf to reduce transpiration करके। तो इसका आंसर आता flaccidity of the bulliform cell. तो देखो क्वेश्चन क्या था पूरा, शायद क्विज में भी क्वेश्चन लड़के चिल्ला रहे हैं, शांत करके आना पड़ेगा। तो इसका पूरा क्वेश्चन था कि वो, अ, ऐसा क्या हो जाता है ज-, कि मोनोकाट का लीफ जो होता है इनफोल्ड हो जाता है और रिड्यूस करता है ट्रांसपायरेशन को। तो flaccidity of the bulliform cell की वजह से होता है। चलो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। In dicot root the vascular cambium originate from. तो डाइकाट रूट में है देखो, अब मोनोकाट के अगर, अ, मोनोकाट में होता, सॉरी मोनोकाट में तो होता नहीं, अगर डाइकाट के स्टेम में होता तो वहाँ पे इंट्रा, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम और इंट्रा से हो जाता। लेकिन अगर रूट की बात होते तो वहाँ से फ्लोएम बंडल आधा आधा मतलब फ्लोएम बंडल होता है, इसे कंजक्टिव टिश्यू बोल सकते हो, और आधा होता है पेरिसाइकल से एबव द प्रोटोजाइल। तो ए ही करेक्ट होगा ना। अगला क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। बहुत ही अच्छा question. Heartwood does not conduct water but give mechanical support, बिल्कुल सही बात है। Sapwood are in involve in the conduction of water and mineral from root to leaf, बिल्कुल सही बात है। Sapwood inner most secondary xylem and in lighter in colour, inner most तो नहीं होना चाहिए, ये भी देख लेते हैं। Due to deposition of tannin resin oil heartwood is dark in colour, ये सही है। तो देखो ना सैपवुड जो होता है आउटर मोस्ट होता है, इनर मोस्ट में जो होता है वो हार्टवुड होता है। तो ये वाला सही होगा, मतलब गलत है तो सही होगा, गलत को भी सही तरह से करने का निश्चय किया। कॉपीराइट आ जाएगा गाने से, कोई दिक्कत नहीं है। A dicot root can be identified by, dicot का रूट आइडेंटिफाई कैसे करोगे भैया? डाइकाट का रूट में हमेशा क्या होता है, एग्जाज होता है। एग्जाज मतलब सेंट्रीपिटल डेवलपमेंट ऑफ जाइलम, तो ये वाला सही होगा। इंडार्क हमेशा स्टेम में होगा। Which are the following are undifferentiated actively dividing cell. तो अनडिफरेंशिएटेड मतलब उसको अभी कोई काम नहीं दिया गया, जैसे मैं हूँ, आई एम द अनडिफरेंशिएटेड, तो मैं हूँ अनडिफरेंशिएटेड टाइप का, मतलब डिफरेंशिएटेड हूँ, CUET के लिए आप सबको गाइड कर रहा हूँ, Assistant professor के लिए गाइड कर रहा हूँ। जैसे ऐसा टाइप का वेल्ला टाइप का अनडिफरेंशिएटेड का मतलब समझ सकते हैं, वो कुछ भी कर सकता है। हाँ, ऐसे मैं भी कुछ भी कर सकता हूँ, तो I am undifferentiated. हम्म, तो पेरेन्काइमा है भैया, पेरेन्काइमा ठीक है कह सकते हो, लेकिन यहाँ पे देखो आप पेरेन्काइमा लगाओगे, पेरेन्काइमा को बोलोगे, लेकिन मेरिस्टेमेटिक सबसे ज़्यादा करेक्ट होगा ना। अभी मेरे में डिवीजन की कैपेसिटी है भैया, मैं ही कोलेनकाइमा बनाऊंगा, मैं ही स्क्लेरेन्काइमा, मैं ही सबको बना सकता हूँ, ठीक है, तो समझ जाओ। हाइडेंथोड आर कंपोनेंट ऑफ, तो हाइडेंथोड क्या होता है भैया, गटेशन टेक्स प्लेस करता है। Guttation is a loss of water in form of the droplets in early morning from the tissue of hydanthod, epithermal tissue बोलते हैं। तो वही है, किसका है पार्ट है, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, बर्गस्टीन ने खोज किया था इसका। अगला क्वेश्चन है, in collenchyma the thickening of corner made up of, अरे भैया लिग्निन नहीं होता, आप लिग्निन पे मत जाओ। कोलेनकाइमा में पेक्टिन मोस्टली सेलुलोज है तो सेलुलोज के साथ जा सकते हो, लेकिन मोस्टली आपको याद करना है पेक्टिन का डिपोजिशन होता है कार्नर पे, ऐसे ऐसे सेल होता है ना, ठीक है, ऐसे ऐसे सेल गए तो ये कार्नर कार्नर पे ऐसे ऐसे यहाँ पे, यहाँ पे जो कार्नर है ना, यहाँ पे लिग्निन, सॉरी <laughs> मैं भी लिग्निन बोल, पेक्टिन का डिपोजिशन होता है। Sclereid are also known as, तो स्क्लेराइड को हम बोलते हैं स्टोन सेल, फ्रूट पल्प हो गया, चना हो गया, ये सब सीड के ऊपर मिलता है। Collenchyma constitute, constitute the hypodermis in, तो कोलेनकाइमा देखो मैंने बताया है डाइकाट के स्टेम में हमेशा रहेगा, और कहीं इसमें भी नहीं रहेगा, इसमें भी नहीं रहेगा, इसमें भी नहीं रहेगा, हमेशा रहेगा डाइकाट के स्टेम के हाइपोडर्मिस वाले रीजन में। यहाँ पे तो ख़त्म हो गया। तो कल अभी हम करेंगे फिर एनाटॉमी का पार्ट थ्री का क्विज, बढ़िया से पढ़ो गाइज। इसके बाद हम I think करें एम्ब्रियोलॉजी का, तो सारा चीज़ पढ़ते रहो, सारी चीज़ें सही है। वीडियो को लाइक कर देना, जाने से पहले कमेंट सेक्शन में अच्छा सा कमेंट कर देना। ओके, चलता हूँ मैं, मिलूंगा आपसे कल इसी टाइम पे। Thank you for watching this video.